नवस्कार मैं हुमाईन सिंग और आप देख रहे हैं निकसाइन यूजाज बात करने वाले हैं उत्तपरदेश की राज़दीती को लेकर अगर खास तोर पर देखा जाए अखली शियादों बीते लोग सवाचुनाओं में जो तरीके से बहतर परदर्शन करते हैं उसके बाद माना ये जाता है कि आब कहीं न कहीं वो एक निर्णायक मूमिका में रहने वाले हैं वहीं उपचुनाओं है दस सीटों पर अगर देखा जाए तो अखली शियादों ने कहीं न कहीं इस बार के जादा से जादा सीटे निकालने के लिए अपना दम खम लगा दिया है वहीं स कर रहा है कि अब बुवा और भबुवा की जोड़ी अगर एक बार फुर से आ जाती है तो कहीं न कहीं भारतिये जंता पार्टी का जो सूपड़ा है वो साफ होता हुआ नसरा सकता है क्योंकि अगर इस पर पूरे तरीके से देखा जाए तो कहीं न कहीं मायावती की वज़ और यही कारण है वो जोहते ही कि मायावती उनके साथ एफ़र से कमबाक करते हुँ नसरा है महीं अगर 2019 के समीकरण की बात करे तो 2019 में मायावती और अकली इश यादो ने एक साथ चुनाव लड़ा था और अकली इश यादो ने यहां तक बादा कर दिया था कि अगर वो च गड़बंधन में रहती है मायवती 10 सीटों पर जीत दर्श करती हैं वहीं अखली श्यादों मात्रे 5 सीटों पर सिमट कर रह जाते हैं तो ऐसे माना यह जो आ रहा था कि कहीं न कहीं मायवती का जो गड़बंधन है वो तो नहीं सफल हो पाया 2019 में लेकिन इस बार एक बार चुनाती के तोर पर सामने आ रहे हैं अगर ऐसा हुआ तो जहर तोर पर मायवती की मुस्कले तो बढ़ने ही वाली हैं यही कारण है कि अखली श्यादों के लिए एक सॉफ्ट रुक अगर उनका निकल कराता है तो कहीं न कहीं इसका फायदा भी उनको देखने को मिलेगा 2019 क लोगसवा चुना की तरह और यह बात इसलिए भी निकल करा रही है क्योंकि भारत बंद पर जो तरह के से अखली श्यादों मायवती को सपोर्ट करते हैं राजेश चौधरी जो बीजेपी के एक नेता है उन्होंने मायवती को लेकर रस्ट मुख्यमंत्री करार दिया जिसक सेखर आजाद रावन कहते हुए नसराय क्या इन सब तमाम बातों से यह अटकले लगाई जाने लगी कि क्या अब मायवती और अखली श्यादों का फट से गड़ बंदन होगा क्या चौन सेखर आजाद की तरफ मायवती अपना रुख करते हुए नसरायंगी फिलाल अभी इस पर कहीं न कहीं लोगों के कयास जारी हैं देखना दिलचस्प होगा कि आखिरकार यह जो कयास है वो सच्चाई में परिवर्दित होते हैं या नहीं देखना बेहर दिलचस्प होगा फिलाल आपको क्या कुछ लगता है आप हमें का मेंट बॉक्स में जरूर बताएगा फिलाल के लिए वह सितना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा नेक्स नहीं जोच पर